दही जम ने रखी भी बहुत अच्छे जम गया है देखिए कितना मस्त दही जमा है घर की बनीवी दही की बात ही कुछ और होती है तो पहर में मैं दही खाती हूँ शाम के टाइम में तो दही खाने से पता है क्या होगा तो अपने लिए भी निकाली हूँ और इसको रख देती हूँ फ्रीज में आज हम लोग कहीं घुमने जाने वाले हैं इस वज़े सरसगुला बना रही हूँ लेने के लिए तो अल्मोस्ट यह हो चुका है तो अभी इसको थोड़ी देर ठंडा होने दूँगी उसके बाद इसको डब्बे में भड़ लूँगी तो एक मैं निकाल करकर दिका रही हू मैं बनाई थी बहुत स्पॉंजी बना है बागी के जो रसगुले बचेते सारे को इस डब्बे में भड़ ली हूँ ताकि लेने में सुविधा होगा तो अभी इसको थोड़ी देर फ्रीज में रखोंगी जाते वक्ति इसको बाहर निकालूंगी कर दो दोड़िए कालूंगी कर दो कर दो कर दो कर दो और दो मुसी बनाई है परव का मिठाई अर्सा है इधर निम्की है खाना बन गया है चुला में खाना बन रहा है चाई पी रहे हैं नीबू अलमस्त मसाला चाई अलमसी चुला में खाना बना है यहां अचाई इधर से चुला दिख्येगा यह रहा चुला मुट्स परीटी कहा है कर में। तो हम लोग इस पर मोसी के घर आए हैं पर्व मनाने के लिए और बहुत सरे महमान भी आई हुए हैं बाहर मांदर का वाज आ रहा है मतलब अभी गाउ में किस तरीके से पर्व मनाते हैं मैं दिखाऊंगी आप से वीडियो में कंटीनी हो रही है फिलहाल आभी बाहर का कौन पनाय हैं पनाय है पनाय है पनाय है मतलब अभी आदिवासी के रोग में तो मांदर होती ही है उसके पनाय है मतलब अवासी के में करता आभासी के अभी आद से तरुबा में suited की आदी आँ पनाय है दोलू कोदी हो गिया है भी कौन है ढोलू मोसा है देखना जोर से पकड़ना नहीं तो गिरा देंगे ढोलू यहाँ होटल में बैटके समोसा खा रहा है कौन खरी दिया ढोलू हां कौन खरी दिया नहीं बताएगा अधीदी को नहीं खिला रहा है हम लोग जा रहे हैं अभी धोलू महराज को घर छोड़ने अभी होटल में समोसा खा चुका है पेट फुल है इतने सारे लोग जा रहे हैं धोलू को छोड़ने के लिए हां क्या हुआ धोलू धोलू की मम्मी मिल गई है वो रूप नहीं रहा है यह है अंजली धोलू की दिदी जो आजकल खुला गई है बाथी नहीं कर रहे है कहां गूम रहे हैं आप इतना स्पीड में भगा रहे गाड़ी सब आज पहली बार मोसी का गाउं घूम रहे हैं इधर एक दम खेत को जोत लिया गया है लाल-लाल मिट्टी है और आस्ता बड़ा सही लग रहा है और सीनरी तो इतना अच्छा लग रहे है ना शाम के टाइम का और बाकी लोग सब आये जल्दी पिछे पिछे क्यों भूम रहे हैं हम लोग पहुच गए हैं धोलू के घर और आज पहली बारे बापरीन के घर तो पिछता है दो कर दो